स्वागत है आपका मीना की अवाज यूट्यूब चानल पर और आज हम बात करेंगे भारत सरकार के पूर्व मंत्री नमो नारायन मीना के बारे में घर में एक IAS और IPS जरूर देखने को मिल जाएगा नमो नारायन मीना अपने पांच भाईयों में सबसे बड़ा था लेकिन सबी पांचों भाई प्रशासनिक अधिकारी थे वर्तमान में देवली उनियारा टॉंग से विधायक और राजिस्तान के पूर्व डीजीपी हरीश मी मीना भी इसी नमो नारायन मीना के छोटे बाई हैं नमो नारायन मीना भी IPS बनने के बाद IG और DIG जैसे बड़े पदों तक पहुंच चुके हैं प्रशासनिक सेवा से रिटायर्ड होने के बाद नमो नारायन मीना ने पहली बार 2004 में राजनीती में कदम रखा था 2004 में नमो नारायन मीना टौंग सवाई मादोपूर से पहली बार सांसत बने थे जिसके बाद 2004 से 2009 तक नमो नारायन मीना ने पर्या वरन और वन मंत्रालय में केंद्रिय राज्य मंत्री के रूप में भारत सरकार की सेवा की थी उसके बाद 2009 में नमो नारायन मीना ने गुर्जर समाज के सबसे बड़े नेता करनल किरोडी सिंग भैसला को हराकर टौंग सवाई मादोपूर से दुबार सांसत बने जिसके बाद 2009 से 2014 तक नमो नारायन ने भारत सरकार के वित मंत्राले में केंद्री राज्य मंत्री के पूर्व डीजीपी हरीश मीना को खड़ा किया था राजनीती में ये भी संभव है दो सगे भाई आमने सामने चुनाव लड़ रहे थे यही नहीं उस वक्टर किरोडी लाल मीना भी दोसा से निर्दलिये कैंडिडेट के रूप में चुनाव लड़ रहे थे लेकिन 2014 में मो 2019 में वापस टॉंग सवाई मादोपूर से कॉंग्रस के टिकेट पर चुनाव लड़े थे परंतु 2019 में मोदी लहर में नमो नाराइड मीना मामूली अंतर से बीजेपी के सुपीर सिंग जौन पूरिया से चुनाव हार गए थे लेकिन नमो नाराइड का पिछले दो चुना परंतु इस बार फिर से नमो नाराइड मीना टॉंग सवाई मादोपूर या फिर दोसा से लोग सवा का चुनाव जरूर लड़ेंगे तो ये थे पूर्व IPS, पूर्व सांसत, पूर्व मंत्री और कॉंग्रस के दिगज नेता नमो नाराइड मीना दोस्तों आप भी कमेंट करके बताएं कि नमो नाराइड मीना को अगला चुनाव कहां से लड़ना चाहिए साथ ही वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चानल मीना की अवास को सब्सक्राइब करें धन्यवाद